असलाम वारेकुम दिस जवेरिय हुकावाला वेलकम तू मैं चैनल जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मेरे इस चैनल पे दो तरहां की वीडियो आप लोगो देखने को मिलती हैं या तो वो कुकिंग रेसिपीज होती है या फिर होती है प्रोड़क्ट रिव्यूज तो आज बा वहम आज इस वीडियो में जानेंगे तो आज सिर्फ हम प्रोड़क्ट पर बात नहीं करेंगे बलके हम यह भी बताएंगे कि प्रोड्लम क्या होती है में जिसके विज़े से प्रोड़क्ट यूज करना चाहिए इस्को न यूज करने से क्या प्रोड्lems हो सकती है और Εसके आए बाइशाय करने के बज़ाए पॉइंट टू पॉइंट बात हो सके और प्रोड़क्ट को अच्छी दहां जाना जा सके और इसके क्या यूज़ है ये भी देखा जा सके तो आईए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके केर कंसर्ण या फिर वो प्रोड़लम जिस पर ये प्रोड़क्ट हमारी यूज़ होनी चाहिए तो हम जब ठके वे होते हैं और रात में हमारा एक ही रूटीन है मुस्टी लोगों का कि वो फेस वाश यूज़ करके और समझते हैं हमारी सके क्लीन हो गई है जबके सन ब्लॉट और दूसरी चीज़ें अगर आप मेकप ना भी कर रहा हैं तब ये सब चीज़ें हमारी सकन को डैमिज कर रही होती हैं और हमारी सकन के अंदर जा रही होती हैं और फेस वाश इस नौट एनग फ़र दाट तो अब बात करते हैं इसके solution की और solution है एक अच्छा cleanser cleanser face wash भी cleanser है लेकिन face wash से पहले आपने कोई cream cleanser यूज़ करना है चाहे वो lotion form में हो या milk cleanser हो जो के आपकी skin से dirt, sunblock, हर शीज़ clean कर दे उसके बाद आपको face wash यूज़ करना है cleanser basically आपकी skin को deeply clean करता है cleanser so market में बहुत सारे available हैं लेकिन आज मैं जिस cleanser की बात कर रही हूँ उससे जब मैंने try किया और use किया तो बहुत ही outstanding result मिले है मुझे तो सोचा आप लोग के साथ भी share करूँ तो आईए चलते हैं बात करते हैं product की तो जिस product की मैं बात कर रही हूँ वो है derma shine का brightening deep cleanser derma shine is a skincare brand owned by lipcara और यह claim करते हैं कि इनकी products Germany में formulated होती है और यह 100% herbal और organic skincare products तो यह क्योंकि brightening deep cleanser है तो वाकिए इसको use करने के बाद आपको लगेगा एकदम आपकी skin bright हो गई है बहुत glowy हो गई है जब आप इसको use करते हैं और आपकी skin बहुत different feel होती है लगता है कि clean हो गई है literally अब मैं आपको इसके ingredients बताऊंगी ना सिफ ingredients बताऊंगी बलके इसके pros and cons भी बताऊंगी कि क्या चीज मुझे इसमें अच्छी लगी और किस चीज से मुझे use करने में थोड़ी problem feel हुई यह सब कुछ इस वीडियो में तो इस वीडियो को end तक देखिए ताए कि आपको इस product के बारे में complete details मिल सकें तो ingredients तो बहुत सारे होते हैं लेकिन मैं आपको चंद वो ingredients बताऊंगी जो कि बहुत जादा beneficial है हमारी skin के लिए और जो इसमें मौझूद है अगर इसके अंदर हम moisturizing agents की बात करें तो steric acid और myristic acid हमारे face को moisturize करता है और इसके इलावा सबसे अच्छा है इसके अंदर एक ingredient है that is geranile और geranile जो है face पे से pores को tight करता है हमारे face पे जो pores होते उनको tight करता है और pores के हवाले से information आपको मेरी इस niacinamide की वीडियो में जरूर मिल जाए ही उसको भी जरूर देखेगा इसके इलावा इसके अंदर topofryl acetate है जो के anti-aging है हमारे face पे जो wrinkles पगएदा आ जाते है उसको ये उस problem को ये दूर करता है तो अब बात कर लेते हैं इस product के pros and cons की तो सबसे पहले अगर मैं pros पे बात करूं इसके क्या फाइदा है मुझे देखे है the product claims कि इस से skin bright होती है skin complexion अच्छा होता है तो वाकई में इसको use करने के बाद skin बहुत ज्यादा bright और glowy feel होती है so it does what it says तीसरी सबसे अच्छी बात इस product की ये है कि all skin types के लिए है यानि कि इसको dry skin वाले भी use कर सकते हैं combination skin वाले भी use कर सकते हैं और इसके अंदर मौझूद vitamin E that is stocopherial acetate वो जो है dry skin वालों के लिए भी अच्छा है और combination skin वालों के लिए भी जबरदस्ट है ये तो बात हो गई कि इस product में क्या-क्या अच्छी बाते हैं अब बात कर लिए हैं कि क्या चीज मुझे इस product में problematic लगी और वो चीज ये claim कर रहा है सबसे पहले तो कि आप इसको अगर regular use करेंगे तो ये आपके skin को बहुत अच्छा glow देगा दो skin को glow दो देगा लेकिन regular use से मुझे लग रहा है कि मुझे हलके से acne आना शुरू हो गई थी because its consistency is bit thick तो regular use के लिए मैं इसको recommend नहीं करूंगी मुझे ये regular use के लिए suit नहीं किया है इसको अगर आप weekly use करें दो दफाय तीन दफाय तो it would work best for you तो अब हम बात कर लेते हैं इसकी packaging की, इसकी consistency की और इसकी pricing की packaging की बात करें तो ये 200 gram की packaging में हमें मिल रहा है और ये professional cleanser है तो वाकिए इसकी packaging है वो बहुत ही जबरदस है तो इसके साथ ये cap भी दिया हुआ है हमें और इसको आप safely बापस बन कर सकते हैं यूज करने के बाद अगर मैं आपकी consistency दिखाऊ हूँ तो ये बिलकुल एक cream form में है और ये बहुत अच्छे से make-up और dirt को melt कर देता है as you can see it's like a cream बात कर लेता है इसकी pricing की और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि मेरे हिसाब से ये 1 out of 10 किस scale पर रखते है इस product तो जी इसकी pricing बहुत reasonable है और वो है 585 नहीं कि around 600 तक आपको ये market में मिल जाएगा जिस तरह के इसमें features है अगर इसको compare करते हैं market में दूसरे cleanser से तो काफी महंगे है और ये बहुत reasonable मिल रहा है अब बात कर लेता है इसकी rating की तो अगर मैं इसके fragrance, features और इस product के अंदर मौझूद जबर्दस हैं ingredients की बात करनो तो मैं इसको rating दूँगी 8 out of 10 अगर आपको ये product review अच्छा लगा हो तो like, share और subscribe किये बगार मेरे channel समझ जाईएगा take good care of yourself thank you, allahafiz